परिवारवाद के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी के नेता, खासकर प्रधानमंत्री जी, आग उगलते हैं तो वे हँसी आती है। नमस्कार। तेलंगाना में जनता से भाषण, जनता से संवाद संवाद स्थापित करते हुए, यानी भाषण देते हुए नरेंद्र मोदी जी, हमारे प्रधानमंत्री जी, उन्होंने इस बात को बड़े प्रमुखता से कहा कि रोज मुझे लोग गालियाँ देते हैं और मेरे शरीर में ऐसा मैकेनिज्म है कि मैं गालियों से उसको प्रोटीन में तब्दील कर लेता हूँ। उन्होंने कहा कि उनकी डिक्शनरी समाप्त हो गई है, क्योंकि डिक्शनरी में अब शब्द नहीं रहे, इतनी गालियाँ मुझे देते हैं। रोज तीन चार किलो गाली खाने का मैं कई दिनों से आदी हूँ। ये विपक्ष के ऊपर कटाक्ष था जो विपक्ष उन्हें कोसते थे। मुझे लगता है कि नरेंद्र मोदी ऐसा कह के एक विक्टिम कार्ड खेलने का प्रयास कर रहे थे। जब गुजरात के समय उनको नीच बोला गया था मणिशंकर अय्यर द्वारा, तो वो उसी को लेके चल रहे थे कि देखिए मौत का सौदागर क्या कह दिया, नीच क्या कह दिया। तो नरेंद्र मोदी जी को अक्सर सवालों को जवाब देने के बजाय वो अपना विक्टिम कार्ड खेलते हैं कि देखिए मैं कितना मजबूर हूँ, मैं कितना प्रताड़ित हूँ, लेकिन उनके वजह से पूरा देश प्रताड़ित है, उसके बारे में वो हमेशा दुर्लक्ष्य करते हैं। जो सवाल विपक्ष उठाता है बगैर गाली दिए, उसको तो कभी सुनते नहीं। विपक्ष में से यदि कोई एक आध वाचाल वीर जिसको अपने जबान पे कंट्रोल नहीं है, यदि कोई अपशब्द कह देता है, उसी को लेके वो ढिंडोरा पीट के कहीं ना कहीं सिंपैथी लेने का प्रयास करते। लेकिन आज जो मैं आपके सामने ला रहा हूं वो गुजरात में जो BJP ने लिस्ट अनाउंस की, सूची अपनी जाहिर की उम्मीदवारों की, तो जो BJP पूरे 2014 से लेकर लगातार, उसके पहले भी लगातार congress पे परिवारवाद का अपेक्ष लगाते हुए, या रीजनल पार्टीज हो गई, फिर चाहे वो तेलंगाना की केसीआर परिवार हो या यादव परिवार हो, बहुजन समाजवादी पार्टी का, या बीजू जनता दल का परिवार हो, सभी परिवार जो विपक्ष के जो नेता है उनके परिवारवाद पे वो लगातार कटाक्ष करते। लेकिन जो मैंने अभी हाल ही में जो बाई इलेक्शंस हुए, जो बाईपोल्स हुए, जो उपचुनाव हुए, उपचुनाव में जो तीनों सीटें BJP ने जीती वो सब परिवारवाद की देन थी। उड़ीसा के सीट में जो सीट जीती है BJP में, उसमें जो एमएलए दिवंगत थे उनके बेटे को दिया गया, तो वो शायद परिवार का हिस्सा नहीं मानती BJP. उसके बाद दो जो उपचुनाव उन्होंने जीते, एक उत्तर प्रदेश में और एक बिहार में, दोनों जगह उन्होंने जो पूर्व उम्मीदवार थे उनकी पत्नियां, उनको टिकट दिया, शायद पत्नी को भी वो परिवार का हिस्सा नहीं मानते। लेकिन अभी जो गुजरात में सूची जाहिर हुई है उसमें से 12 सीटें ऐसी है जो परिवारवाद के भेंट चढ़ा दी गई है, और ये BJP ने, भारतीय जनता पार्टी ने। आकोटा कॉन्स्टिट्यूंसी से चैतन्य देसाई है, वो BJP और संघ के पुराने नेता मकरंद जी के बेटे हैं। फिर छोटा उदयपुर से राजेंद्र राठवा है, जो मोहन राठवा के बेटे हैं, जो वर्तमान में एमएलए है, उनको टिकट नहीं देते, उनको बेटे को दिया। नरोदा से डॉक्टर पायल कोकरानी है, और ये जो पायल कोकरानी जो है ये कारपोरेटर है वहां पे, आशा कोकरानी उनकी बेटी है। और ये नरोदा में, नरोदा पाट, पाटिया में जो दंगे हुए थे, उस दंगे के जो दोषी है मनोज कुकरानी, उनकी बेटी है। मनोज कुकरानी को के साथ 16 लोगों को दोषी पाया गया था, उन्हें उम्र कैद की सजा दी गई थी। ये नरोदा पाटिया दंगे में करीब करीब सत्तानवे, नाइन्टी सेवन लोगों की हत्या हुई थी। 2018 में हाई कोर्ट ने मनोज जी की सजा बरकरार रखी, वर्तमान में वो जमानत पे है। उनकी बेटी है डॉक्टर पायल। डॉक्टर पायल एनेस्थेसिस्ट है, लेकिन परिवारवाद है या नहीं ये आप तय कर लीजिए। उसके बाद राजकोट में दर्शिता शाह है, वो rss के नेता पीवी दोषी की नाती है। उसके बाद राजकोट ग्रामीण में कानूबेन बाबरिया है, जो पुराने विधायक मधुभाई की बहू है। सोमनाथ से मानसी परमार है, जो पुराने विधायक गोविंद भाई परमार के भतीजे हैं। नांदोद से दर्शना देशमुख है, जो पुराने सांसद चंदू देशमुख की बेटी है। फिर जेतपुर से उमेश रडाडिया है, जो विठल रडाडिया पुराने मंत्री उनके बेटे हैं। डालकपुर से भूषण भट्ट है, जो पुराने मंत्री अशोक भट्ट के बेटे हैं। ससरा से योगेंद्र परमार है, जो एमएलए राम सिंह परमार है, उनके बेटे हैं। ऐसे 12 उदाहरण मैंने आपके सामने रखे जो परिवार में ही टिकट दिए गए हैं। और फिर इसके बाद भी भारतीय जनता पार्टी कहती है कि परिवारवाद के वो खिलाफ है। नरेंद्र मोदी बार-बार अपना उदाहरण देते हैं, लेकिन अपने पार्टियों के बाकी नेताओं के परिवारों को वो प्रोटेक्ट करके चलते हैं। अमित शाह के बेटे जय शाह यदि बीसीसीआई में नेतागिरी करते हैं, वो भी इसीलिए कि वो अमित शाह के बेटे हैं। यदि अमित शाह के बेटे वो नहीं होते तो शायद क्रिकेट के स्टेडियम में एंट्री भी उनकी नहीं होती। लेकिन फिर कौन कहे बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधे, इनको कौन कहेगा, क्योंकि कहने पे आप राष्ट्रद्रोही साबित होते हैं।
इसीलिए जब परिवारवाद के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी के नेता, खासकर प्रधानमंत्री जी, आग उगलते हैं तो वे हंसी आती है, क्योंकि परिवारवाद ये सिर्फ उन्हें विपक्ष में दिखता है। परिवारवाद उन्हें वो भी नहीं दिखता जो राजनीतिक दल उनके साथ हो जाते हैं। चाहे शिवसेना एक जमाने में थी, उसका परिवारवाद भी उनको मीठा परिवारवाद था। अकाली दल उनके साथ था, अकाली दल में भी परिवारवाद था, वो भी उनको मीठा लग रहा था। वर्तमान में वो चौटाला के पार्टी के साथ है हरियाणा में, वहां का परिवारवाद भी उन्हें अच्छा लगता है। पासवान की पार्टी के साथ बिहार में है, वहां का परिवारवाद भी उन्हें अच्छा लगता है। पीडीपी जम्मू कश्मीर में वो साथ में थे एक जमाने में, वो भी परिवारवाद वाली पार्टी थी, वो भी उनको अच्छा लगता है। इसीलिए जो परिवारवाद उनके साथ है वो परिवारवाद नहीं, वो उन लोगों की काबिलियत है कि जो राजनीति में आते हैं। जो भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं है, फिर उनके यहाँ परिवार में कितने भी काबिल लोग हों, फिर भी परिवारवाद का आरोप लगाए बगैर वो रहते नहीं। वर्तमान में जिस पार्टी पे वो बार-बार परिवारवाद का आरोप लगा रहे थे, वो rahul gandhi तमिलनाडु से लेके कन्याकुमारी से लेके श्रीनगर तक पदयात्रा पे निकले हैं और उनकी पदयात्रा को जिस हिसाब से केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु और महाराष्ट्र में प्रतिसाद मिला है, उससे उन्होंने तो एक बात जरूर बता दी है कि वो नेता इसलिए नहीं है कि वो गांधी परिवार से है, वो नेता इसलिए है कि वो नेतृत्व करना जानते हैं। यदि मात्र परिवारवाद का ठप्पा होता तो शायद लाखों की तादाद में जो उनके रैलीज में भीड़ उमड़ रही है वो नहीं उमड़ती और भारतीय जनता पार्टी के मस्तिष्क पे रेखाएं और गहरी नहीं होती rahul gandhi की इस पदयात्रा से। तो कुल मिला के जब भी भाजपा कोई आरोप लगाती है तो आप इतना जरूर देखिए, वो आरोप लगाने के लिए होते हैं, अनुकरण करने के लिए नहीं, क्योंकि जब उनकी बारी आती है तो उन्हीं में उन्हें जीताऊ उम्मीदवार दिखाई देते हैं, फिर चाहे दागी हो, चाहे परिवार से हो, या फिर चाहे किसी भी धर्म जाति के या हिंदू धर्म को गाली देने वाले भी हो। आज इतना ही।